हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए tata tigor cng xz plus लेकर आया हूँ। कार फ्रंट से देखने में काफ़ी सुंदर लग रही है। फ्रंट में देखें तो हम कार में प्रोजेक्टर हेडलैम्प के साथ में हेलोजन बल्ब मिलता है। नीचे बम्पर में फॉग लैम्प हेलोजन बल्ब के साथ। कार फ्रंट से काफ़ी सुंदर लग रही है। कार में क्रोम का काफ़ी इस्तेमाल किया गया है। फ्रंट में आप देखें तो बड़ा सा लोगो। कार देखने में फ्रंट से काफ़ी सुंदर है। बम्पर भी बहुत प्यारा है कार का। Day night running LED, fog lamp, indicator. Car की यदि बात करें तो कार में फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक, रियर में ड्रम ब्रेक का इस्तेमाल किया गया है। गुडईयर की एक सौ पचहत्तर पैंसठ आठ चौदह के आपको टायर मिलते हैं। एलॉ कैप के साथ स्टील रिम कार में आपको मिल जाती हैं। अगर कार की साइड की बात की जाए तो ओ आर बी एम पे ही आपको इंडिकेटर मिलते हैं। O R B M black glossy finish में आपको मिलेगा। फ्रंट में दो वाइपर। साइड की अगर बात की जाए तो कार साइड से देखने में बहुत सुंदर लगती है। एक बार आप कार का साइड लुक चेक कीजिए। कार में डोर पर भी काफ़ी क्रोम वर्क का इस्तेमाल किया गया है। डोर हैंडल पर भी आपको क्रोम मिल जाता है, जो देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। डोर पर ब्लैक टेपिंग प्लस क्रोम, पीछे आपको शार्क फिन एंटीना मिलता है। रियर की बात की जाए तो कार रियर से देखने में पर्सनली मुझे बहुत अच्छी लगती है। रियर में देखा जाए तो आपको आई सी एन जी की बैजिंग, बड़ा सा क्रोम वर्क, टिगोर, इसी के नीचे आपको बैक कैमरा मिल जाता है। बम्पर के नीचे ब्लैक प्लेट कह लीजिए आप इसे। कार पीछे से देखने में बहुत सुंदर लगती है। एक बार आप इसका लुक चेक कीजिए। कार अगर आप सामने से देखें तो एक आपको बहुत अच्छा लुक देती है। मैं इस समय टाटा मोटर्स चंदौसी में आया हुआ हूँ। पीछे आपको सीएनजी, डिफॉगर, लोकल वोकल का बैजिंग, फ्रंट लुक। कार में एंटर करने के लिए हैंडल पर आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। फ्रंट डोर पर ही आपको चारों पावर विंडोज़ के कंट्रोल, लॉक अनलॉक के लिए बटन।
बोतल के लिए स्पेस, हैंडल क्रोम में मिलता है। ओ आर बी एम के कंट्रोल्स, ए सी बैंड्स पर आपको क्रोम मिलता है। हॉर्न, लाइट्स के कंट्रोल मिल जाएंगे आपको यहाँ पर। कार की अगर इंटीरियर की बात की जाए तो ब्लैक और बेज का कॉम्बिनेशन आपको मिलता है, जो कार को एक गुड लुकिंग प्रोवाइड करता है। अगर कार की बात की जाए तो डोर पे ही आपको स्पीकर की प्लेसिंग दे रखी है। कार में आपको फोर स्पीकर, दो ट्वीटर मिलती हैं। अगर सीट की भी बात की जाए तो इसमें हाइट एडजस्टमेंट के साथ सिक्स वे मैनुअली आपको सीट मिलती है ड्राइवर साइड, जिसे आप आगे पीछे ऊपर नीचे अपनी हाइट के अनुसार कर सकते हैं। आपको टिल्ट स्टीयरिंग मिलता है, जिसे आप अपने हाइट के अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको हेडलाइट और इंडिकेटर के आपको कंट्रोल मिलती हैं। टाटा का बड़ा सा लोगो, स्टीयरिंग पर ऑडियो माउंट कंट्रोल आपको मिल जाएंगे। एट इंच का आपको इसमें हरमन का टच स्क्रीन मिलता है, एंड्रॉयड ऑटो कारप्ले के साथ। फ्रंट से अगर बात की जाए तो कार का डैशबोर्ड देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। डैशबोर्ड काफ़ी बड़ा दे रखा है। एसी बैंड्स पर क्रोम की बेजिंग मिल जाएगी, देखने में बहुत प्यारी लगती है। टच स्क्रीन के नीचे आपको डिफॉगर, फॉग लैम्प और बूट के बटन मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको स्टार्ट स्टॉप का पुश बटन मिल जाता है। ऑटोमेटिक एसी मिलती है, जो देखने में बहुत ही प्यारी लग रही है। चार्जिंग स्पॉट, ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाएगा। आप बोतल देखिए, ये ये बोतल पड़ी हुई थी। यहाँ पर दो कप होल्डर, यहाँ पर किसी ने सरसों के तेल की शीशी भी रख दी है। पीछे भी आपको ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिल जाएगा। हैंड ब्रेक, कॉइन के लिए space, five speed manual transmission मिल जाएगा। कार आपको काफ़ी देखने में चौड़ी मिलती है। सनसेट पर आपको मिरर मिल जाएगा, कोई भी लाइट नहीं मिलेगी। हैंडल मिरर में आपको डे नाइट एडजस्टेबल मिल जाता है। ड्राइवर साइड सनसेट में आपको मिरर मिल जाएगा। अगर कार में स्पेस की बात की जाए तो कार में आपको बहुत अच्छा स्पेस देखने को मिलता है। कार की मैंने ड्राइवर साइड सीट फुल पीछे कर रखी है और मैं इस समय ये समझिए कि बैठा नहीं हूँ, पूरी तरीके से लेटा हुआ हूँ। पीछे आप देखें तो कार में आपको ब्लैक और बेज का कॉम्बिनेशन मिलता है। पीछे child safety lock, power window control, hard plastic, chrome handle, water bottle का भी यहाँ पर स्पेस मिलता है आपको। अगर बैक की बात की जाए तो बैक में भी बहुत अच्छा स्पेस मिलता है मुझे। मेरी हाइट पाँच फुट नौ इंच है, फिर भी मुझे काफ़ी अच्छा स्पेस इसमें मिल रहा है। कार काफ़ी चौड़ी है, तीन लोग भी इसमें बहुत आसानी से बैठ सकते हैं। फ्रंट में आपको रिमूवेबल हेडरेस्ट मिल जाएंगे, सेंटर में आपको लाइट मिल जाती है एलईडी। और कार में पीछे आपको आर्म रेस्ट में दो कप होल्डर मिल जाएंगे, फिक्स आपको हेडरेस्ट मिलते हैं रियर में। कार में हेडरूम काफ़ी अच्छा है, सिक्स फीट या उससे ऊपर वालों के लिए भी कार में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पीछे आपको स्पीकर भी मिल जाएंगे। आप एक बार पीछे से डैशबोर्ड का लुक देखिए। कार में आपको ऑटोमेटिक एसी मिलती है। काफ़ी हेडरूम है इसमें, जगह की कोई कमी नहीं होगी महसूस। फिनिशिंग की बात की जाए तो टाटा ने बहुत अच्छा काम किया है। आप एक बार देखिए। अगर डोर साउंड की बात की जाए तो आपको एक मजबूती फील होगी इसमें। आइए दोस्तों, मैं आपको कार का इंजन भी चेक करा देता हूँ। कार में आपको three cylinder natural aspirated engine मिलता है। कार का बोनट ओपन करते हैं। कार का बोनट जो है काफ़ी भारी है। कार को ग्लोबल एनकैप में फोर स्टार की सेफ्टी रेटिंग भी मिली है। कार में ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी का थ्री सिलेंडर इंजन मिलता है, जो कि सीएनजी पर, मैं बात कर रहा हूँ सीएनजी की, सीएनजी पर 72 बीएचपी और 95 एनएम का टॉर्क जनरेट करती है। कंपनी सीएनजी पर 26 किलोमीटर पर लीटर माइलेज क्लेम करती है। कार में एबीएस, ईबीडी, दो एयरबैग्स आपको स्टैंडर्ड मिल जाएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपके पास और भी नई नई वीडियो आती रहें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।